हेलो बच्चों, तो बात करने जा रहे हैं JEE Adv 2017 का क्वेश्चन है। देखिए, सबसे पहली बात आप लोग सुनिए, जो इस वीडियो को स्केप करके मत देखें। जो भी न्यूमेरिकल है, जब भी आप न्यूमेरिकल समझने की कोशिश करते हैं तो एक एक पॉइंट को सुना जाता है। ये न सोचें जो फास्टली स्केप करके जो है सो देख लें, आंसर तक पहुंच जाए, इससे ज़्यादा बेनिफिट नहीं होता है। यानी एक एक पॉइंट को समझा जाता है, जो एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कहाँ तक हमको जाना पड़ता है, इस बात को आप लोग सोचेंगे। बहुत खुशी की बात है जो इस टाइप का क्वेश्चन अब मुझे सॉल्व करने का मौका मिल रहा है, यानी मेरे सौभाग्यशाली है जो मेरे पास इस तरह के आईआईटीएन बच्चे मेरे पास आ गए हैं, इसीलिए मैं बहुत प्राउडनेस हूँ। फिर अभी, फिर इसके बाद भी अभी भी क्वेश्चन और दूसरा देंगे। कहा जा रहा है conductance, conductance ऑफ इतना एम, एम होगा, एम छूट गया है, इतना M aqueous solution of weak monobasic acid was determined by using conductivity cell consisting of platinized PT electrode. The distance between, अच्छा क्या क्या दिया हुआ है, the conductance of इतना M aqueous solution of weak monobasic acid was determined by using conductivity of cell consisting platinized PT। तो कंसंट्रेशन दे दिया गया, यानी जो जो हम लोगों को दे दिया जाए उसको हम सबसे पहले ये एनालाइज करेंगे जो क्या-क्या हमको दे दिया गया है। तो कंसंट्रेशन zero point double zero one M दिया हुआ है। और आगे चलिए, the distance between two electrode, the distance between two electrode इतना सेंटीमीटर। और याद है जो डिस्टेंस को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एल से, और ये कहा जा रहा है 120 centimetre with an area of cross section इतना सेंटीमीटर स्क्वायर, और एरिया ए बराबर 1 सेंटीमीटर स्क्वायर।
The conductance of this solution was found to be इतना, एस, एस मतलब क्या, सीमेन, यानी conductance दिया हुआ है, conductance दिया हुआ है। देखिए ऊपर में लिखा हुआ है conductance of a solution of weak monobasic acid was determined by using conductivity of cell, और यहाँ हमको conductance, तो जी का वैल्यू फाइव इंटू टेन के power minus seven S, S मतलब क्या, seven. The pH of the solution is four, और पीएच हमको दे दिया गया four. The value of limiting molar conductivity, यानी limiting molar conductivity of this weak monobasic acid in aqueous solution इतना, मतलब ये दिया हुआ है, ये जो है Z into ten के power two S centimetre square per mole. The value of Z, मतलब यही Z पूछा जा रहा है, व्हाट क्या होगा। बहुत अच्छा सवाल, बहुत अच्छा सवाल, मतलब ये सवाल से मत डरिएगा। सवाल जो है कई स्टेप को मिलाया गया है, बस स्टेप को हमको पकड़ना है। यानी समझिए आपको यही निकालना है लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी। अब लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी तक पहुँचने के लिए देखिए जो क्या-क्या दिया हुआ है। चलिए पीएच यदि दे दिया जाए तो देखिए, तो हम लोग जानते हैं जो H plus concentration मालूम हो जाएगा टेन के पावर माइनस फोर, यानी इतना ये फार्मूला होता है जो टेन, अब H plus मिल गया, कंसंट्रेशन मिल गया, और हमको तो निकालना है लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी। जरा याद है आपको जो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बताए थे, जो molar conductivity at certain concentration divided by molar conductivity at infinite dilution, तो ये निकालना है। इसका मतलब ये मिल जाए, ये मिल जाए और ये मिल जाए, दोनों मिल जाए तो सवाल बन जाएगा। तो अब हम सबसे पहले तैयारी कर लेते हैं इसको निकालने का, क्योंकि देखिए हमको कुछ जी का वैल्यू दिया हुआ है, एल का वैल्यू दिया हुआ है। तो चलिए देखिए, तो हम आपको बताए हैं, अ, Molar conductivity at certain concentration, या सिर्फ मोलर कंडक्टिविटी लिखे होंगे, kappa into one thousand divided by M. तो हमको एम का वैल्यू तो मिला ही हुआ है, यदि कापा का वैल्यू मिल जाए, कापा मतलब क्या, conductance, स्पेसिफिक conductance, कंडक्टिविटी, यही ना है। तो ये यदि मिल जाए कापा का वैल्यू, अब कापा बराबर यदि याद न हो तो आप कॉपी खोल के देखें, जी जी स्टार ऐसा होगा आपकी कॉपी में। तो ये जी तो हमको डायरेक्ट दिया हुआ है, और ये जो जी स्टार है ये सेल कांस्टेंट है बच्चों, क्या है ये, सेल कांस्टेंट। और सेल कांस्टेंट का फार्मूला याद नहीं है तो अभी देख लीजिए आप, ऐसा है। अब देख लीजिए जो जी का वैल्यू हमको मिल गया फाइव दिया हुआ है, फाइव इंटू टेन के पावर माइनस सेवन, एल का वैल्यू हमको दिया हुआ है कितना वन ट्वेंटी, और ए का वैल्यू दिया हुआ है वन, यानी के का वैल्यू हम सीधा सीधा कह दें तो फाइव इंटू टेन के power minus seven into one twenty, ये हमको मिल गया किसका वैल्यू, के का वैल्यू मिल गया। अब क्या हम निकाल सकते हैं ये, हैं? है उम्मीद निकल जाएगा। तो ये यदि molar conductivity at certain concentration, तो के का वैल्यू देखिए बच्चों, फाइव इंटू टेन के पावर माइनस सेवन और into one twenty, into one twenty और डिवाइडेड बाय एम, यानी zero point double zero one five दे दिया गया। ठीक, अब देखिए ये वैल्यू हमको मिल गया है। यदि अल्फा मिल जाए, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, तो अल्फा निकालने का दो दो फार्मूला आपको दिए हैं, सी अल्फा स्क्वायर, लेकिन हमको के दिया हुआ रहेगा तब डिसोसिएशन कांस्टेंट, और ऐसा कुछ बात है नहीं, डिसोसिएशन कांस्टेंट नहीं है। चलिए एक आइडिया है जो एच प्लस कंसंट्रेशन है, यहाँ पे देख लीजिए ये मो-, वीक मोनोबेसिक एसिड दे दिया गया, तो मान लिया जाए कोई एसिड एच ए मानते हैं, और तो एच ए तो एच प्लस और ए माइनस में टूटेगा। इनिशियल कंसंट्रेशन हम कितना, सी, देखिए जिसे हम लोग यानी आपको हम डायरेक्ट जो है सो एक फार्मूला दे दिए। आखिर ये एक फार्मूला क्यों दे करके छोड़ दिए, होता है क्या देखिए, क्लास में यदि हम अगेन सभी बात को एक्सप्लेन करने लगेंगे तो सिलेबस टेकिंग ज़्यादा होगा। फिर वहाँ पे क्लास में ये देखना होता है जो कितने बच्चे जो है पढ़ने वाले हैं। आपको शायद पता होगा जो मुश्किल से पाँच परसेंट बच्चे ही पढ़ने वाले हैं। यदि बहुत अच्छा से पढ़ाया जाए तो वे जो आप पंचानवे प्रतिशत है, वे पंचानवे प्रतिशत को लगेगा जो नहीं अच्छा पढ़ाई नहीं हो रहा है, इसीलिए कुछ बात को अगेन रिपीटेशन नहीं करते हैं। तो जो भी बच्चे आईआईटी और JEE का तैयारी कर रहे हैं, जैसे ही आपको अल्फा से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया, फटाफट इक्विलिब्रियम को एक बार देख लेना है, समझ रहे हैं? या आपको नहीं याद था और हम जैसे ही बोलते हैं तो वहां जाकर के देखिए, बार बार रिवीजन कीजिए तब होगा। तो यहाँ पे सी देखिएगा, वहां पे जाकर के ये इनिशियल, ये इनिशियल सी, ये जीरो जीरो, ये माइनस सी अल्फा, ये प्लस सी अल्फा, समझ रहे हैं बाबू? यानी अब एट इक्विलिब्रियम पे पहुंच जाइए, इक्विलिब्रियम पे C, C alpha, C alpha, C alpha. तो हालांकि इससे अभी हमको कोई मतलब नहीं है। यहाँ देखिए H plus का कंसंट्रेशन है, तो हम कह सकते हैं H plus concentration is equal to C alpha. अब सी अल्फा तो H plus हमको मिल गया है, अल्फा हमको खोजना है, C जानते हैं, तो अल्फा बराबर H plus concentration by, by by C। अब H plus concentration समझ रहे हैं बाबू इतना, और C का value zero point double zero one five, तो F alpha मिल गया। अब देखिए आप बहुत अच्छा से हमको निकालना ये है, ये वैल्यू हमको मिल गया है, यहाँ पे देखिए मिला है। अब अल्फा ये मिल गया। अब हम कह देते हैं लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी बराबर molar conductivity at certain concentration by alpha, ठीक है। अब ये वैल्यू चलिए हम रख देते हैं बहुत अच्छा से, फाइव इंटू टेन के power minus seven into one twenty, ठीक, और divided by zero point zero one five, ठीक। अब चलिए अल्फा, अल्फा का वैल्यू, अल्फा का वैल्यू हमको इतना टेन के पावर माइनस फोर ले जाइए ऊपर जीरो पॉइंट वन फाइव। अब हम लोग आसानी से इसको इसको कैंसिल कर दें। अब देखिए तो गौर से देखिएगा, यदि आप आईआईटी तैयारी कर रहे हैं तो आराम से पकड़ लीजिएगा। टेन के पावर माइनस फोर ये ऊपर जाएगा तो ऊपर जाएगा और कुछ छूट रहा है, कुछ छूट रहा है, देख लीजिए वन थाउजेंड यहाँ हम छोड़ दिए हैं। समझ रहे हैं आप लोग, पहले भी जान गए होंगे जो सर जी छूट गया, लेकिन हम लोगों के बीच कोई आवाज़ का कनेक्शन नहीं होने के कारण जो है, ठीक। अब देखिए ये ऊपर जाएगा और ये चार और तीन सात हो जाएगा, तो ये और ये मिल करके तीनों कैंसिल। अब बारह पंचे साठ यानी कितना, सिक्स हंड्रेड हो गया। अब सिक्स इंटू टेन के पावर टू कह सकते हैं। ये लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी आ गया बच्चों। अब देखिए लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी अभी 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 यहाँ, तो जेड इंटू टेन के पावर टू, तो देयर फोर जेड बराबर कितना हमको आया, टू आ गया। ये वैल्यू यूनिट क्या रहेगा, S centimetre square, S centimetre square पर मोल। चलिए एक बार बहुत अच्छा से हम लोग फिर से समझ लें क्या कह रहा है सवाल। सवाल सीखिए। कहा जा रहा है आईआईटी का सवाल है तो जरूर सी बात होगा जो डायरेक्ट कुछ कहा नहीं जाएगा। द conductance ऑफ इतना M aqueous solution of weak monobasic acid was determined by using conductivity cell consisting of platinized PT electrode. ठीक, मतलब इसमें कहा जा रहा है द conductance ऑफ इतना, अब वैल्यू दिया ही नहीं गया। द डिस्टेंस बिटवीन, ये सब उम्मीद है जो समझ गए होंगे, ये समझ गए। The pH of solution value इतना, ठीक, लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी निकालना है। तो उम्मीद है जो जिस तरह से हम एक्सप्लेन किए आपको समझ में आ गया होगा, और यदि नहीं समझ में आया तो फिर आप दोबारा कहिए जो सर जी ये क्वेश्चन जो है सो नहीं, जैसे मान लीजिए कोई आप सवाल हम समझाए नहीं आया तो फिर उस सवाल को रिपीटेशन कीजिएगा, तो फिर हम दूसरे तरह से समझाएंगे। ठीक है, इस तरह से हम लोग, मेरा भी मनोकामना पूरा होगा और आप बहुत अच्छे आईआईटीएन बने। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट सवाल लेते हैं अब।